सो गाइस सब्सक्राइब करें अतुल पांडे यूट्यूब चैलर को और बेल आइकन को दबाए थाकिन देटेस्ट नोडिफिक्टिशन्स मिशना कर पाए और जॉइन कर लिए हमारे ग्रूप को ताकि आप सक्सेस के और हमेशा आगे बढ़ते रहें अबर आपको नियुक्ति नोडिफिक्टिशन्स अधिर ग्रूप के लिए बढ़ते रखेशन्स में अब्सक्राइब लिए पांडे अफिर से अपना सेव टॉंपिंटिव करने वाले हैं ट्रिग्णावमेंट्री तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया दा प्रिद्र सब के वारे कम नहीं डिखा था सब पुड्य में देख आगे कि आगे अंदियु करें तो εκ boule यहां पर इंस्तरी शाई दो यहां फैरा को डीज시면 में पॉर्लेमें जरी जरी केल सम्केलिवी कि फरी लिदाए, लिब करने मिरयुस्तरी केल 24 वे संस्रेधिन उन्हें समस्रेखे उता अच्कार मेंता हमगा है। लिंग इन किस तरीके से हो जा हा ऐता है। इन को शाचाल कि बॉके स्काल करता है। जाएसे दियोром की दिन गहाँ में और पोंटीनय को सनिस्रेघन के हाँ बहुत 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 तो यहां पे AC की जो वालुट है और नियर भी AB के परावर प्रावर के है तो इसी साब से एक हम दो को पोने SINED A के लिए अगर अगल A के लिए अगर अप्टेक्ख पॉड़ा ठागर फाइन किया तो इसमें क्या होगा को देख रेते हैं Now, हमें पता है, कि sin theta is opposite upon hypotenuse, means theta means here is angle A, so sin A opposite upon hypotenuse, means BC upon AC, और हमें पता है कि आगे हमने देख रहा है, जैसी एंगल है 0 हुआ, so BC is length 3 इंगल दे 0 होगे, So, हमें BC के वाएं 0 लिया है, upon AC, meaning upon 0 upon anything is 0, so 0 upon AC मतलब 0, So, इसका मतलब A 0 degree होगा था आगे जाके, so sin 0 की value होगी 0, So, cos theta होता है, adjacent upon hypotenuse, means AB upon AC, Now, हमें पता है, कि जैसे ही एंगल 0 degree होता है, So, AC ये जो length, ये जो नेर्ड़ी आप देखना जाते जाते हैं AB के पराबर होगे, So, AC is nearly becoming the same as AB, So, as cos A is equal to AB upon AC, हम इसकी लेगे पे AB की लेगे पे AC पूट कर सकते हैं, अगर हमें sin पता है, cos पता है, तो by reciprocal use करके हम प्रिणामेटरी का other ratios find कर सकते हैं, So, tan 0 मतलब sin 0 upon cos 0, sin 0 में find किया 0 degree, cos 0 में find किया 1, 0 upon 1 means 0 degree, So, tan 0 की value 0 होगी है, उसकी बाद part 0 मतलब 1 upon tan 0 means 1 upon 0, 1 upon 0 means होता है, not defined, Now, sin 0 means 1 upon cos 0, 1 upon 1 means होता है, 1, cos 0 की value 1, cos 0 means 1 upon sin 0, 1 upon sin 0 means 1 upon 0, again cos 0 होता है, not defined, So, इसके लिए से आपने 0 degree, एक लिए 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 के देखा, कैसे देखा? क्या किया किया आप तो नहीं आपे angle A को 0 करते हैं, जैसे ऐसे angle A reduce होते होते है गया BC की side की reduce होते ही और AC साथ की साथ ही साथ AB के परावर ब , जैसे लिए बीでは BC cousins 0 हो गया और AC बदी में के लिए रिए बनुमाद लिए लिए देखा भूगों बाद की लिए लिए लिंए जिए लिए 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 कर दो कहा है किया हमने का किया के एख एख एक्विलेटर राइब हे आग Sun यह की अारअगंगते और आप अव सब्सकें कर दोयो कि ऑर दो है औसे में हम दो किे आगंगे मिल आप का कि अल्हित जबा खिए अंगल शबत आउर propagate ऑख अ उहां एक पर्पंडिक्लर नों साइट्स जबीक्डर कोड़ा इस साइट को पुटड़ा, इसी को पुटड़ा, इसी को पुटड़ा, इसी को पुटड़ा, इसी को पुट़ा, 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 इ या A, B, D जो भी आप बोलें, तो पर्पेंडिकुलर डाव किया है, A D मतलब आंगल D यहां पे 90 degree है, इंप्राइंगल A D P, आंगल A D P आपके पास 90 degree है, इसी पुर आंगल ग्राइंगल 90 होता है, तो हम पर पाइस वाइस वाइस यहां पर यूज कर सकते हैं, Ah A D के र्वी, आंगल डाव, A D हमिने नहीं परते क्षी सिनदी के लिए हम नहीं यहां पर, में वाइदरगारा लेदर से 1 मताभ़ें, غी-ग। cat25 गॉप्री स्क्राइंगल था स्वाइस के नहीं प्रेका है उसी प्मेल बाइस क खेंऊंगल さん एक एक स्कूरर की वाल्यू था इस ए स्कूरर की वाल्यू था इस ए स्कूरर की वाल्यू था इस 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 स्कूर 30 degree के लिए और 60 degree के लिए वायूस को सौट परेंके साथ है सो पहले 30 degree के अजूर करें साइन 30 degree तो हमें जो अभी size लेना है तो इसके तो 30 degree लेना है सो 30 degree के respect में यह 90 degree है तो यह hypotenuse होगा 30 degree के opposite side VD है 30 degree की adjacent side AD है साइन टिना गार रिशो होता है opposite upon hypotenuse means VD upon AB means A upon 2A so A upon 2A, AA cancel 1 by 2 means sign 30 की value 1 by 2 अभी यह पास 30, adjacent upon hypotenuse means AD upon AB AD की value root 3A, AB की value twice it means यहाँ पे root AA cancel root 3 by 2 so पास 30 की value आपी root 3 by 2 उसके बाद में पाकी की value जो निकालना जानते है रिशोस कैसे लिए है so tan 30 मतब opposite upon adjacent means VD upon AD so VD की value A AD की value हमादे पासा root 3A, A cancel 1 by 2 tan 30, 1 by root 3 part 30 is AD upon AB आप SME लिए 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 हो reciprocal of tan 30 इस रिए हो root 3 आए है so आपने side, बिस्पे को side लिए है part 30 मतब adjacent upon opposite means AD upon BD root 3A upon A, T A cancel root 3, part 30 की value root 3 now sec 30 reciprocal of cos 30 so cos 30 आपके पास में का root 3 by 2 इसका मतमें पता है sec 30 की value 2 by root 3 हो जाएगी वैसे सेब किया 1 upon 1 root 3 by 2 so 2 by root 3 is sec 30 now cos 30 reciprocal of sin 30 means 1 upon 1 1 upon 2 means cos 30 की value 2 okay? now next continue रहे हो 60 degree के साथ this triangle में ABD में opposite side होगी AD adjacent होगी BD और hypotenuse होगी AB so sin 60 degree opposite upon hypotenuse means AD upon AB AD upon AB AD की value root 3A AB की value होगी रहे होगी 2A so AA cancel root 3 by 2 sin 60 root 3 by 2 cos 60 adjacent upon hypotenuse means यह पे BD upon AB means A upon 2A AA cancel 1 by 2 cos 60 is 1 by 2 next tan 60 is opposite upon adjacent means AD upon BD means okay? root 3A upon A so root 3A upon A means okay? root 3 now part 60 is reciprocal of tan 60 means root 3 means 1 by root 3 I have to guess it BD upon AD BD upon AD A upon root 3A AA cancel 1 by root 3 sex 60 means 1 upon cos 60 means 1 upon 1 upon 2 is 2 so sex 60 value 2 now cos 60 is reciprocal of sin 60 means 1 upon sin 60 sin 60 value root 3 by 2 okay? find it together so 1 upon root 3 by 2 means 2 by root 3 okay? thank you leave a comment for next video and your doubts please like, share and do not forget to subscribe my YouTube channel